वेलकम तू माई यूटिब चैनल तो या मैंने इंची के वेज हकका नूडल्स को अठारा रुपए में हैंलूम से खरीद लिया है अब हम इसको कट करके देख लेते हैं अठारा रुपए में हमें ठीक ठाक नूडल्स मिल गए हैं इसके बाद मैं मैंने ले लिए कड़ाई उसके अंदर ले लिए पानी और उसके अंदर अब मैं डाल दी हूँ तेल आकि नूडल्स खुले-खुले बने और एक दूसरे से चिपके न और आदा चमच नमक ताकि नूडल्स वह फीके-फीके न बने अच्छे से बॉइल हो जान अब हम इसको कट कर के देख लेते हैं तो देखें यह सानी से कट ऊ रहें इसका मतलब ही अच्छे से बॉइल हो शुके हैं अब जो क्या करना है इसको हमें एक भार थंडे पानी से दो लेना है ताकि और जादा कुक न हो जाये उसके बाद में हम इसमें ऐट करेंगे ऑईल और फिर इन सब को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स ताकि एक दूसरे से चिपके नहीं और खुले-खुले ही रहें फिर हमें इसे एक थाली में फैला के रख देना है देखिए तो हमने अपने जो नूडल से उनको अच्छे से बॉयल कर लिया है अब ले लिए एक कड़ाई और इसके अंदर में ले रही हूँ दो बड़े चमच तेल उसी के साथ में एक छोटी चमच जिंजर गालिक का पेस्ट यानि कि अद्रक लैसून का पेस्ट उसी के साथ में जैसे ही ये पक जाएगा हम लेंगे प्याज शिम्ला मिर्च पता गोबी और टमाटर अब सबजीयों का कच्चापन चला जाए तब तक हमें इसे पका लेना है लेकिन हमें इसे एक्ष्ट्रीम जो है वो नहीं पकाना है अब हम इसमें एड़ कर देते हैं अपने नूडल्स अब हम इसमें एड़ करेंगे मसाले यानि की आदा चमच नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक एक चुटकी हल्दी एक बड़ा चमच लाल मिर्च आदा चमच काली मिर्च का पावडर एक चुटकी गरम मसाला एक छोटी चमच सोया सॉस फोड़ा सक कैचप एक छोटी चमच विनेगर अब हमें कर लेना इन सब को बहुत ही अच्छे से मिक्स दो चमच से इसलिए कर रही हूँ ताकि जो है यह तूटे नहीं इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में अगर आपको नमक या मिर्ची कम लगे तो आप इसमें और एड़ कर सकते हैं और हमारे हक्ता नूडल्स बनके तैयार है आपको यह वीडियो कैसी लगी वो कमेंट करके आप मुझे जरूर पता है और उसी के साथ साथ मेरे चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि यहाँ पर आपको इजी और यूनिक और बहुत ही टेस्टी वीडियोस मिलेगी